तो दोस्तों, ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज्यादा खुशी महसूस होगी कि भारत की लोकप्रिय कंपनी tata अब देश के सबसे बड़े प्रोजेक्ट पर काम करने जा रही है। तो हाल ही में भारत ने रूस से सस्ता तेल मंगाया है और फिर उसे रिफाइन करने के बाद उसे दूसरे देशों में बेचा है और इस वजह से भारत को कमजोर समझ के बहुत से देशों ने भारत पर हुकूमत जताने की कोशिश की है, क्योंकि जब भारत ने oil को यूरोपियन कंट्रीज को बेचा तो उससे बहुत सारी oil प्रोड्यूसिंग कंट्री को काफी ज्यादा नुकसान हुआ और उसी का गुस्सा वो भारत पर निकाल रहे थे। पर अब ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज्यादा खुशी महसूस होगी, भारत में अब दुनिया का पहला पाइपलाइन नेटवर्क को बिछाया जा रहा है। तो इस पाइपलाइन के अंदर हाइड्रोजन और बहुत सी नेचुरल गैसेस को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो पाइप नेटवर्क बिछाया जा रहा है ये ओवरऑल इंडिया को कनेक्ट करेगा। तो दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को भारत में सक्सेसफुली बनाने की जिम्मेदारी tata स्टील और वेल्सपन की है। तो दोस्तों, इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए करोड़ों रुपए का खर्च होगा, लेकिन जो सबसे अच्छी बात है कि इस प्रोजेक्ट को बनाने की जिम्मेदारी tata स्टील की है, क्योंकि tata स्टील की क्वालिटी हम सब जानते हैं। उन्होंने ना सिर्फ भारत बल्कि दुनिया के बहुत से बड़े-बड़े देशों में अपनी स्टील को दिया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इन दोनों ही कंपनियों की पार्टनरशिप से भारत में दुनिया का सबसे बड़ा पाइपलाइन नेटवर्क को बिछाया जाएगा और ये जो नेटवर्क बनाएंगे ये पूरी तरीके से अंडरग्राउंड होगा। और एक बार जब ये प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा तो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट भी हमारी काफी हद तक कम हो जाएगी। तो जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियोस में भी बताया कि हाल ही में भारत काफी ह्यूज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट कर रहा है green hydrogen को भारत में प्रोड्यूस करने के लिए और काफी सारी नई टेक्नोलॉजीज पे भी काम कर रहा है कि हम किस तरीके से हाइड्रोजन को भारत में प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिसके बाद हम सी वाटर यानी कि समुद्र के पानी से भी हाइड्रोजन को प्रोड्यूस कर पाएंगे। ना सिर्फ भारत बल्कि दुनिया के बहुत से बड़े-बड़े देश आज green hydrogen को प्रोड्यूस करने में लगे पड़े। तो इन सब बातों को तो देखकर यही लग रहा है कि आने वाले टाइम में जो फ्यूल ऑफ द फ्यूचर होगा वो हाइड्रोजन ही होगा। और पूरी दुनिया में जो कंट्री के पास सबसे ज्यादा एडवांस technology है हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने के लिए, उसमें भारत नंबर वन पोजीशन पर है। और अब तो भारत ने नेक्स्ट लेवल काम कर दिखाया है। जब ये हाइड्रोजन वाली पाइपलाइन बनकर तैयार हो जाएगी तब भारत एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएगा। तो दोस्तों, देश की बहुत सी बड़ी-बड़ी कंपनियां जिनमें शामिल है वेदांता, रिलायंस, tata, अडानी, ये सभी कंपनियां काफी ह्यूज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट कर रही है research और technology पर, ताकि हम भारत में लार्ज स्केल में हाइड्रोजन को प्रोड्यूस कर पाए और हम भारत को हाइड्रोजन हब बना दे पूरी दुनिया में। अब तो tata स्टील और वेल्सपन की इस नई पार्टनरशिप को तो देखकर यही लग रहा है कि बहुत जल्द भारत एक हाइड्रोजन हब बन जाएगा। तो दोस्तों, इस फ्यूचरिस्टिक मेगा प्रोजेक्ट के बारे में आपकी क्या राय मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मैं इस चैनल पे भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।